नमस्कार, मैं उमेश 2024 की राजनीतिक सफर में श्रीमान आपका स्वागत करता हूँ। बात करेंगे मुद्दों की, बात करेंगे घोषणा की, बात करेंगे जल कल्याणकारी योजनाओं की। तो कहीं ना कहीं राजनीतिक स्तर पर एक प्लेटफॉर्म जरूर तैयार होता है जिसका नाम है पक्ष और विपक्ष, जिस पे दोनों तरफ से घोषणा होता है और आम जनता किस तरह से लुभावना तरीके से उस चीज़ को समझेगी और एक मैग्नेटिक तरीके से आकर्षित होकर वोट देगी। चलिए, तो बहरहाल 25 मई का मामला है। आज हमारे साथ है guddu_sheikh जी। क्या कुछ कांग्रेस के अंदर धराशाही करने का एक नया नीति बनाने का भाजपा के विरोध में एक तरीका अपना रहे हैं, इन सारी चीजों को जानने की कोशिश करेंगे। गुड्डू भाई, पहले तो स्वागत है।
जी धन्यवाद।
टेम्परेचर निकल रहे हैं बाहर।
टेम्परेचर किसका निकल रहा है बाहर, ये तो जो है उन्हीं से पूछने का ज़रूरत।
तो महाराज कभी ठंडा उंडा बात नहीं करेगा, हमेशा गर्मे रहते हैं क्या गुड्डू जी, बताइए आप।
हम लोग भैया नौजवान है तो गर्मे रहेंगे ना, और चुनावी गर्म है तो गर्म गर्म ही के तरह हम लोग बात।
सब मिल गए हैं, महागठबंधन तो मजबूती अपने आप में बहुत प्रचंड तरीके से महसूस कर रहे हैं भीतर से, राजनीति में नहीं।
वो तो लगता है कि जब भाजपा का सरकार भी राज में नहीं था तो उस समय भी हम गर्म थे, आज सरकार बना है तो उससे ज़्यादा गर्म है।
केला सुखा दीजिएगा।
अब केला लगता है कि अब सड़ गया है, इससे ज़्यादा तो अब नहीं कहेंगे।
अच्छा चलिए, आज उल्टा एक तो सवाल करते हैं, कितना वोट आ रहा है आजसू को, माने एनडीए गठबंधन को गिरिडीह के अंतर्गत?
देखिए, एनडीए गठबंधन को कितना वोट आ रहा है ये हम नहीं जानते हैं, लेकिन महागठबंधन प्रत्याशी जो है ये पाँच लाख अधिक वोट से ये जीत रहे हैं, ये मैं जानता हूँ।
बड़ा आरोप लगा रहा है, स्कूल खोले हैं, कॉलेज खोले हैं, यूनिवर्सिटी खोल रहे हैं, अपना अंपायर खड़ा कर रहे हैं, ये सब चीज़ को आप लोग डिफेंड नहीं कर रहे हैं और सीधा एक ही चीज़ को लाकर रख रहे हैं, हम पाँच लाख वोट से जीतेंगे।
देखिए, रामगढ़ और बागमारा के कोई भतीजा और मौसा वाला कहानी तो सब जान रहे हैं, ठीक है ना। और एक भी कहीं बीस फीट का एक नाली का प्रूफ कर दे तो मैं राजनीतिक से संन्यास ले लूँगा। बीस फीट का एक नाली होना चाहिए ना, मुद्दा का बात होना चाहिए ना। स्वास्थ्य विभाग सारा मुद्दा उनका जितना फंड था सारा फंड जो है वापस चला गया।
कल हम किताब लेकर आएँगे आपके आवास पर, ये जो अस्सी पचासी पन्ना का है जिसमें वो सब लिखे हैं, और हर पन्ना पर हम चाहेंगे कि आप एक बार विश्लेषण करिए। तैयार हैं ना इस चीज़ को लेकर?
हम तो हमेशा हर चीज़ में तैयार रहते हैं, लेकिन हम किताब का हम बात नहीं कर रहे हैं, हम धरातल का हम बात कर रहे हैं।
मतलब ये दिमाग में है कि उसमें कुछ झूठ का भी बात छपा हुआ है क्या?
जमीन अब तो मोदी जी भी कहते हैं कि चार सौ पार, लेकिन जब गिनती जब होगा उस समय पता चलेगा कि एक सौ पार हुआ कि चार सौ पार।
महागठबंधन जीत रही है।
हर हाल में जीत रही है और माननीय हमारे राहुल गांधी जी इस देश के प्रधानमंत्री भी बन रहे हैं।
अच्छा, किस लिए आप लोग जो बोल दिए हैं एक लाख रुपया हम लोग सालाना देंगे गरीब को, इसीलिए क्या? या महिलाओं को आरक्षण देंगे इसके लिए क्या? या महिलाओं को तीस हजार भत्ता देंगे इसके लिए क्या? किन मुद्दों को लेकर आप मोदी जी को घेरेंगे, ये हमको बताइए जरा।
देखिए, जब से मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बने हैं, अक्सर हत्या, चोरी, डकैती, माँ बहनों का बलात्कार, जो कि बलात्कारी के आरोपित भी उसी के दल के लोग हैं, कोई और नहीं है।
आपके यहाँ एकदम सब साफ सुथरा था पहले से। पिछला सत्तर साल का अगर रिकॉर्ड देखें तो कांग्रेस के अंतर्गत इस तरह का कभी कोई केस दर्ज नहीं हुआ क्या?
मैं वर्तमान का बात कर रहा हूँ, मैं पूर्व का बात नहीं कर रहा हूँ। पूर्व में जो है वो शायद इस दुनिया में है भी नहीं, जो वर्तमान स्थिति का है उसका आप बात कीजिए।
अच्छा, वर्तमान स्थिति में आप लोग दो मुद्दा बताइए जिस पे आप लोग घेरेंगे मोदी जी को या वर्तमान विधायक को या सांसद को। अभी आप रामगढ़ का नाम लिए तो रामगढ़ का शोले में सुने थे ना, एक तो गब्बर सिंह था जो सब चीज़ों को अपनी तरफ कर लेता था, भूल गए क्या वो सब चीज़?
देखिए, गब्बर सिंह तो था, लेकिन उस पिक्चर में शायद आपको मालूम नहीं कि जय और वीरू भी था। गब्बर सिंह जो थे वो क्रिमिनल थे, जय और वीरू दोनों हीरो थे। उसी तरह इस बार जो है मथुरा दा और हम लोग मिल करके जो है गब्बर सिंह को हटाने का काम करेंगे।
जयराम महतो का नाम सुने हैं? इसी शोले फिल्म के अंतर्गत ही आते हैं, कैरेक्टर हम नहीं बता पाएंगे, अब आप ही बताइए उनको कहाँ पर आप लोग फिट कर रहे हैं?
देखिए, मैं अपना दल का बात कर रहा हूँ, मैं दूसरे दल का हम बात नहीं कर।
नहीं, आप छोटा दल का बात नहीं कर रहे हैं गुड्डू जी, आप भाजपा का तो नाम ले रहे हैं, लेकिन जयराम महतो वाले भीड़ को आप एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं, आपका मन एक्सेप्ट नहीं कर रहा कि जयराम को भी वोट आ रहा है।
देखिए, ना मैं कभी देखा हूँ और ना कभी मैं जानता हूँ, और मैं जिसके साथ हूँ मैं खुलेआम हूँ, ईमानदारी पूर्वक हूँ। और मैं इस बार फिर कह रहा हूँ कि इस बार मथुरा दा को इस बार हम लोग एक लाख से पार वोट दिलाने का काम करेंगे।
देखो, तीखा बात पूछे गुड्डू जी, आप लोग अलग अलग सब बैठते थे महागठबंधन में, ऐसा क्या हुआ मोदी जी के अगेंस्ट में सब एक जगह बैठ गए, अब फिर क्या होगा विधानसभा का चुनाव जिन जिन क्षेत्रों में आएगा सब आप लोग अलग हो गया।
बोलिए ना।
थोड़ा तीखा जरूर है लेकिन ये सत्य है।
देखिए, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, मैं अपने बारे सोचता हूँ, अपने लोगों के बारे सोचता हूँ, बागमारा के जनता के बारे सोचता हूँ और लगता है कि मैं एक एक घर हमेशा हर किसी का दुख सुख में
गुरु जी रहते हैं। अच्छा ये बताइए, मोदी जी का अगेंस्ट कर रहे हैं कि विकास का एक नया पैमाना आप लोग करेंगे?
रहते हैं।
दोनों दो तरह का बात है राजनीति में। जैसे कांग्रेस एकदम ठान लिया है कि हमको मोदी जी को हटाना है और मोदी जी ठान लिए हैं कांग्रेस को हटाना है, या इन दोनों के बीच में विकास कहाँ भटक रहा है, या आगे आप लोगों की तरफ जो समीकरण आएगा क्या नया होगा?
देखिए, विकास है कहाँ ज़मीन में, हम आप ही से पूछ रहे हैं, आप लोग तो डोर टू डोर जा रहे हैं, जनता से पूछ रहे हैं, लेकिन एक भी विकास आप ज़मीन में दिखाइए ना, एक भी विकास। हाँ, आज भी हम कह रहे हैं कि बाघमारा में एक विकास हुआ है जिसका नाम है कोयला चोरी। आज भी चेतुडी में देखिए विधायक अरे कौन नहीं,
कौन कर रहे हैं? देखिए, नाम नहीं लेते तो फिर यही बात, आप जब नाम ले रहे तो श्रीमान पूरा एकदम नाम लिखे डंका का चोट पर कौन व्यक्ति कर रहा?
ढुल्लू महतो के समर्थक वशिष्ठ चौहान कर रहे हैं और ढुल्लू महतो के आदेश अनुसार कर रहे हैं। और मैं मीडिया के माध्यम से मैं फिर बताना चाहता हूँ,
सुबह शाम एसएसपी साहब का विरोध करते थे कोयला चोरी को लेकर ढुल्लू महतो, अब उनको आप संलिप्त कर रहे हैं, किसी एक व्यक्ति का नाम जोड़ रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? दोनों का व्यवसाय चल रहा था क्या?
व्यवसाय तो ढुल्लू महतो का चल ही रहा है, कौन नहीं जानता है। बाघमारा में आज भी कोयला चोरी जो चेतुडी में हो रहा है, कतरास थाना क्षेत्र के अंतर्गत हो रहा है, डिटो ढुल्लू महतो है, सिर्फ उनके लोगों का नाम है, ढुल्लू महतो के भट्ठा में गिर रहा है। आप जांच कीजिए ना, आप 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 गाड़ी के पीछे जाइए, ट्रक के पीछे।
अच्छा, जान मेरा मेरा क्या चाह रहे हैं, जान चल जाए के बाद ये लास्ट इंटरव्यू है मेरा। आप लोग जाके थाना के पास बैठते नहीं है, जिला प्रशासन के पास बैठते नहीं है, एसपी आवास के पास आप बैठते नहीं है, उपायुक्त महोदय के सामने आप लोग बैठते नहीं हैं, एक पत्रकार को बोल रहे हैं कि हम लोग पीछे चले। क्या आपके मन में ही बताइए हमको, कोयला चोरी रुकेगा या वाकई इसी प्रचंड तरीके से चलता ही रहेगा? आपके अनुसार, मेरा उसमें कोई ये नहीं है।
कोयला चोरी अगर प्रशासन महोदय अगर आज से बंद नहीं कर रहे हैं तो एक से दो दिन के अंदर हम लोग घुस करके बंद करवाने का हम लोग क्षमता रखते हैं।
कसम से ना गुड्डू जी, हम कसम से पहले खबेंगे, कसम से बोल देना एकदम, फिर पूछेंगे दो दिन बाद आके कोयला चोरी कहाँ हो रहा है, बात मान रहे कि नहीं आप? अच्छा, जगह का भी दो चार को नाम ले लीजिए, कहाँ कहाँ चल रहा है, कुछ चेतुडी बोले। और
और भी है, बाघमारा में बहुत जगह है।
अच्छा, गोलबंदी गिरिडीह का कर रहे हैं कि बागमारा का केवल कर रहे हैं, ये बताइए हमको आप।
देखिए, हम गिरिडीह का भी कर रहे हैं और धनबाद का भी कर रहे हैं।
एक तरफ आप चुनावी प्रभारी भी हैं, तो केवल कोयला समीकरण के माध्यम से आप वोट निकाल लीजिएगा कि गरीबी, बेरोजगारी या अन्य मुद्दों या भ्रष्टाचार, इन मुद्दों को भी लाकर रखिएगा।
आप लोग देख ही रहे हैं ना कि भ्रष्टाचार किस पर लगा हुआ है आरोप, कोयला चोरी का आरोप किस पर लगा हुआ है, ढुल्लू महतो पर लगा हुआ है। और जब एक सांसद होने के नाते मीडिया के माध्यम से मैं पूछना चाहता हूँ, कभी हमें नहीं लगता है कि चंद्र प्रकाश चौधरी जी ने इस चीज़ को कभी भी रोक लगाने का काम किया। हाँ, आज भी
बेरमो में पकड़े, बेरमो में पकड़े थे आज गाड़ी जमा किए,
बागमारा में कहाँ, आज भी देखिए कि डुल्लू महतो के घर के पीछे में कोयला चोरी हो रहा है, जांच कीजिए।
आपके घर के भी पीछे चल रहा है। उन्हीं की तरफ से आरोप लगाया हुआ है कि guddu_sheikh भी इन सारी चीज़ों में संलिप्त हैं, इनके लोग करते हैं। गरीब का बच्चा आप भी बोलते हैं, गरीब का बच्चा वो भी बोलते हैं, आखिर कौन गरीब का बच्चा? जनता गरीब का बच्चा कि आप लोग दोनों गरीब का बच्चा?
देखिए, गरीब का बेटा कहने वाला तो आज चालीस हजार करोड़ का मालिक है। सेंट्रल में अगर सरकार आ गया ना
आज बैठा दीजिएगा।
तो जांच कौन है गरीब का बेटा, वो सच्चाई सामने आ जाएगा।
गिरिडीह का आम आदमी को क्या कहने जा रहे हैं गुड्डू जी?
गिरिडीह के आम आदमी से यही अनुरोध करते हैं कि पाँच साल के दरमियान चंद्र प्रकाश चौधरी जी को किसी ने देखा नहीं, और वैसे प्रत्याशी को जो महागठबंधन के प्रत्याशी जी माननीय मथुरा महतो जी हैं, वो बहुत एक ज़मीन से जुड़े हुए हैं। और मैं सभी से यही अनुरोध करता हूं कि मथुरा महतो जी को वोट दे। और हमें विश्वास है कि इस बार मथुरा महतो जी जो है, हम लोग गिरिडीह से इस बार पाँच लाख अधिक वोट से जिताने का काम करें।
अच्छा, दो, दो सवाल और रहेगा। इधर निरसा को लेकर आपकी गोलबंदी बड़ी तेज दिखा हमको, आप कहीं ना कहीं लोगों के बीच में जाकर लोगों को समझाना, एक पॉजिटिव स्केल पर वोट को खड़ा करना, किन मुद्दों को लेकर आप जा रहे हैं गिरिडीह में?
हम्म, हम्म।
जो सांसद जी काम नहीं किए उन मुद्दों को, या आप, आप एक नए तरीके से विकास रखेंगे?
देखिए, विकास तो कुछ हुआ नहीं है और लगता है कि इस बार मथुरा दा जीतने के बाद विकास का गंगा बहेगा और हमारे आदरणीय राहुल गांधी जी इस देश के प्रधानमंत्री भी बनेंगे और झारखंड में चौदह सीट में इस बार हम लोग जीत भी रहे हैं।
एक अंतिम सवाल, विधानसभा का तैयारी कर रहे हैं क्या guddu_sheikh जी?
तो विधानसभा का तैयारी तो आठ महीना पहले हम डंके के चोट में कह नहीं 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 नहीं।
देखिए मुस्कुरा रहे हैं आप, मुस्कुरा रहे हैं गुरुदेव। हाँ, ये बात सही है ना, तैयारी में आप लगे हैं, इसी का गोलबंदी ना आप कर रहे हैं लोकसभा के माध्यम से।
आज मान लीजिए लोकसभा का चुनाव है, हम तो बिगुल फूके हुए मेरा छः महीना हो गया, ठीक है ना, हम तो छः महीना से तैयारी कर रहे हैं और जो लड़ा है वो खड़ा है और मैं माफिया के विरोध में लड़ा हूँ। ये नहीं कि आज सरकार बनी है तो मैं लड़ रहा हूँ, सरकार में नहीं था उस दौर में भी मैं ऐसे माफियाओं को धूल चटाने का काम किया हूँ और सरकार बना तो मैं ऐसे माफियाओं को, मैं ऐसे बलात्कारी विधायक को मैं दो दो बार जेल भेजवाने का काम किया।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जिस तरीके से गोलबंदी कांग्रेस के माध्यम से guddu_sheikh जी ने कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव स्केल खड़ा करने का काम मथुरा प्रसाद महतो के पक्ष में किया है। एक बात और, दबे स्वर में नहीं, खुले स्वर से इन्होंने कह दिया, भैया विधानसभा का बिगुल हम फूक दिए। ये बात और है कि आज से चार पाँच महीना पहले भी हमने इनका एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू चलाया था, जिसमें उस समय भी इन्होंने कहा था दो चीज़ें जो मुझे समझ में आ रहा, मोदी जी का विरोध या विधायक जी का विरोध, अभी तक हम समझ नहीं पाए, लेकिन इतना तय है कि guddu_sheikh जी मानने वाले नहीं। बात सही है ना गुड्डू भाई? सोच रहे हैं का है कुछ विशेष है क्या?
हम तो माफिया के आगे घुटना टेकने का काम ही नहीं किए और ना हम करेंगे, और वक्त आने पर जनता इसका जवाब
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।
देगी। जी तो।